नमस्कार, नॉकिंग न्यूज़ डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। दरअसल ये जो खाली कुर्सी है ना, इसका सीक्रेट हमको समझना पड़ेगा क्या है। अब अगर आतिशी को खाली कुर्सी ही रखनी थी, ज़रूरत नहीं थी उसकी तस्वीर सबके सामने भेजने की, उसको इस तरह से पब्लिक में लाने की। ये जो लोग भी उसकी आलोचना कर रहे हैं वो सब लोग केजरीवाल और आतिशी का काम आसान कर रहे हैं, आम आदमी पार्टी का काम आसान कर रहे हैं। आप कहेंगे कि इससे तो लोग बुराई कर रहे हैं कि भैया ये कैसे ये खड़ाऊं सरकार चला रही हैं, ये कैसी मुख्यमंत्री हैं। दरअसल इसके पीछे एक बड़ी स्पष्ट सा राजनीतिक संदेश है। संदेश यह है कि केजरीवाल ही मुख्यमंत्री हैं और नहीं भी हैं। मतलब की बात यह कि केजरीवाल मुख्यमंत्री अगर नहीं है तो टेम्परेरी बेसिस पर नहीं है। चार महीने बाद चुनाव में जीतने के बाद केजरीवाल फिर इस कुर्सी पर बैठेंगे। यानी आने वाला दिल्ली का विधानसभा चुनाव केजरीवाल के मुख्यमंत्री के नाम पर ही लड़ा जाने वाला है। आतिशी की भूमिका मुख्यमंत्री के तौर पर केवल खड़ाऊ संभालने वाली है, और खड़ाऊ संभालने वाली इसलिए है कि चार महीने बाद चुनाव है, इस चुनाव के बीच में सरकार कुछ तो काम करेगी। चुनाव से पहले अगर सरकार एक ऐसे व्यक्ति के हाथों चलाई जा रही होती जिसको सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देते वक्त कहा कि तुम सरकार नहीं चलाओगे, तुम किसी फाइल पर दस्तखत नहीं करोगे, तुम मुख्यमंत्री के दफ्तर नहीं जाओगे, तो ऐसा करके तो चुनाव जीता नहीं जा सकता था। तो केजरीवाल ने बड़ी सफाई से आतिशी को जिम्मेदारी दी और यह संदेश दिया कि ये मुख्यमंत्री हैं लेकिन सिर्फ चुनाव तक हैं। चुनाव के बाद मुख्यमंत्री वापस आएगा, केजरीवाल वापस आएगा और उस कुर्सी पर बैठेगा जो कुर्सी उसके लिए खाली छोड़ी गई है। यानी एक संदेश बड़ा साफ है कि चुनाव के बाद केजरीवाल ही मुख्यमंत्री बनेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, आतिशी को मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी देने के बाद केजरीवाल ने काफी हद तक अपने आप को मुख्यमंत्री वाले टेंशन से मुक्त कर लिया है, क्योंकि वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे रहते हैं, रोज रोज वही एलजी, वही केंद्र सरकार, वही खींचतान और तमाम सारी चीज़ों के बीच में वो काम वाम नहीं कर पाते हैं।
वो काम कर ही नहीं सकते थे और उस उलझन के चक्कर में वो चुनाव पे उतना फोकस नहीं कर पाते। अब क्या कर रहे हैं केजरीवाल, जनता के बीच जाने की जो स्ट्रेटजी है, चार महीने ये जनता के बीच जाके अपनी ईमानदारी की बातें करेंगे, भारतीय जनता पार्टी की बेईमानी की बातें करेंगे, उत्पीड़न की बातें करेंगे और लोगों को ये बताने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से उनको सरकार नहीं चलाने दी गई, किस तरह से उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज किए गए और साजिश की गई, उनके खिलाफ फर्जी मामलों में फंसाया गया। और वहां जाकर ये बहुत इमोशनल टाइप के बयान सीधे जनता को दे रहे हैं। ये एक तरह की भारत जोड़ो यात्रा मान लीजिए दिल्ली के अंदर। मनीष सिसोदिया बताते हैं कि इन्होंने मेरे सारे अकाउंट सील कर दिए इस दौरान जब जनता में जा रहे हैं, और नतीजा ये हुआ कि मेरे बच्चे की कॉलेज की फीस जमा करने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे, मुझे लोगों से भीख मांगनी पड़ी, उधार लेना पड़ा, तब बच्चों की फीस जमा करी, बताना पड़ा कि मेरे अकाउंट सीज कर दिए गए हैं, मैं क्या करूं, बच्चे की फीस करानी है, एडमिशन कराना है, तुम पैसे दे दो। ये एक उप मुख्यमंत्री की व्यथा है। जब ये कोई व्यक्ति सुनता है ना तो उसको एक सहानुभूति होती है। जब केजरीवाल ये कहता है कि मुझे पैसे खाने होते भैया तो मैं आपको फ्री में बिजली क्यों देता, बिजली कंपनी तो बहुत पैसे मुझे देने को तैयार थी, मैं ले लेता, मैं आपको फ्री में पानी क्यों देता। तो एक कनेक्ट बनता है। और ये चार महीनों में केजरीवाल गली गली मोहल्ले मोहल्ले में जाएगा, हर आदमी से दिल्ली के वो आदमी इंटरेक्ट करेगा, हर आदमी से दो दो चार चार बार मुलाकात करने की कोशिश करेगा। और ये जो चार महीने का ऑन ग्राउंड इलेक्शन कैंपेन है, इस इलेक्शन कैंपेन को काउंटर करने की ताकत ना बीजेपी में है ना कांग्रेस में है। कांग्रेस में तो बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि कांग्रेस का संगठन दिल्ली में खत्म हो चुका है। जो छत्रप नेता हैं दस पंद्रह, वो एक हंडिया में रखे हुए केकड़े की तरह हैं, वो एक दूसरे को खींचते रहते हैं। जैसे एक आदमी को कुछ टिकट मिलेगा तो बाकी दो लोग कहेंगे इसको क्यों दे दिया, मुझे क्यों नहीं दिया। इसी में जीवन चल रहा है उनका। बीजेपी के पास में जो कैंपेन करने की वजह है वो ये था, एक सबसे बड़ा कि मुख्यमंत्री के तौर पे आप इस्तीफा दीजिए, क्योंकि आप मुख्यमंत्री का चुनाव जो है वो आप, आपके ऊपर आरोप लगे हुए हैं, उसने इस्तीफा दे दिया। पहले उन्होंने कहा कि आप जेल में रहते हुए कैसे आप मुख्यमंत्री रह सकते हो, कोई बात नहीं। अब जमानत होके बाहर आ गए तो बोले आप कैसे रह सकते हो, तो उसने कहा ठीक है नहीं रहते हैं। तो जो मुख्यमंत्री केजरीवाल इस्तीफा दो वाला एक स्लोगन था, वो एक मजबूत स्लोगन हो सकता था चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए, इन्होंने उसकी चटनी बना दी।
शराब घोटाले को लेकर भारतीय जनता पार्टी बयानात तो दे रही है, लेकिन जनता के पास जा जाकर अगर भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता कोई बात कहेगा तो वो एक इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन होगा। और यहाँ पे स्वयं आदमी सामने आकर बोल रहा है कि भैया मुझे फंसा लिया, मुझे बर्बाद कर दिया, दिल्ली का विकास रोक दिया। तो जो नाराज़गी भी लोगों की होंगी ना, वो नाराज़गियां भी दूर हो जाएंगी। तो जो एंटी इनकम्बेंसी है, 10 साल से सरकार चला रहा है दिल्ली में वो, और जब 10 साल कोई सरकार चलती है तो लोगों के अंदर उसकी नाराज़गी होती है, उस एंटी इनकम्बेंसी को केजरीवाल ने ख़त्म कर दिया। इसके साथ साथ दिल्ली में महिलाओं की भूमिका बहुत बड़ी है। करीब 60% के आसपास वोट पिछले चुनाव में आम आदमी पार्टी को महिलाओं के मिले थे, क्योंकि महिलाओं से जुड़ी हुई सारी चीज़ें आम आदमी पार्टी ध्यान रख रही है। आम आदमी पार्टी की फिलॉसफी मैं आपको बताता हूं, जब शुरू में इन्होंने, और वो आज तक उसका पालन कर रहे हैं, ऐसे काम करो जो सीधे जनता से जुड़े हुए हों। आप क्या पॉलिसी बना रहे हो, कहाँ फ्लाईओवर बना रहे हो, उतना ज़्यादा आदमी को फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपने खड़े होके उनके मोहल्ले का खंबे का बल्ब बदलवा दिया तो वो ज़्यादा मैटर करता है। तो आतिशी को लेके आना महिलाओं के लिए एक संदेश है कि देखो, और इसका ही नतीजा है कि अब भारतीय जनता पार्टी फिर चक्कर में पड़ गई है कि किस तरह से हम एक महिला मुख्यमंत्री कैंडिडेट लेकर आए। और वो महिला मुख्यमंत्री कैंडिडेट जब आएगा तो वो स्मृति ईरानी होगी क्या, इस पे भी बात चल रही है। सुषमा स्वराज की बेटी, लोग कहते वंशवाद नहीं है, उसको भी मुख्यमंत्री के तौर पे पेश करने की बात चल रही है। तो भारतीय जनता पार्टी भी चुनाव को लेकर बड़ा चिंतित है, क्योंकि उसके सिरे में कुछ नहीं आ रहा। उसने चुटिया पकड़ी केजरीवाल की, केजरीवाल ने अपनी चुटिया कैंची से काट दी, रख ले अपने पास। तो ये जो आतिशी का ये जो तस्वीर है, ये तस्वीर दिल्ली के वोटर को एक संदेश देने की कोशिश है। और उस तस्वीर को जितना वायरल करोगे आप, जितना आलोचना करोगे इस तस्वीर की, उतना ज़्यादा वोटर को ये पता चल रहा है कि दिल्ली में आतिशी टेम्परेरी बेसिस पे है, केजरीवाल को ही बनना है, आम आदमी पार्टी को हमें वोट देना है तो केजरीवाल को वोट देना। और निश्चित तौर पे एक तरफ केजरीवाल और दूसरी तरफ आतिशी अगर मुख्यमंत्री के तौर पर वोट मांगने जाएंगे तो केजरीवाल को ज़्यादा वोट मिलेंगे। याद कीजिए, अंतिम समय में मुख्यमंत्री बदलने की गलती एक बार भारतीय जनता पार्टी ने की थी, सुषमा स्वराज को मुख्यमंत्री बना दिया गया था।
चूंकि वो अपनी छवि ही उस तरह की नहीं बना पाई थी, लोग उनको मुख्यमंत्री पे देख ही नहीं पाए थे, कम समय था, चुनाव हार गई। अगर आतिशी को मुख्यमंत्री के तौर पर लेके जाएंगे तो ये चुनाव हार जाएंगे। तो ये आगे भले ही आतिशी को बना दें बाद में अपनी किसी रणनीति के तहत, लेकिन इनको चुनाव तो केजरीवाल के चेहरे पे ही लड़ना है। और अगर केजरीवाल के चेहरे पे मुख्यमंत्री का चुनाव लड़ना है दिल्ली के, तो ये जो कुर्सी खाली रखी गई है, इससे अच्छा कोई विजुअल कम्युनिकेशन नहीं हो सकता। तो ये चमचागिरी नहीं है, ये लोकतंत्र में राजतंत्र राजतंत्र जो कुछ बातें हो रही हैं, भरत ने राम की जैसे खड़ाऊ रख के शासन चलाया था, जो बातें हो रही हैं सब बातें एक संदेश देने के लिए हो रही हैं, वो ये कि केजरीवाल जल समर्थन लेने आपके पास आ रहा है। इस खाली कुर्सी को अगर आप भरना चाहते हो तो इस बार आम आदमी पार्टी को ही वोट देना, वरना केजरीवाल चला जाएगा तुम्हारी दिल्ली से। ये है रणनीति। उम्मीद करता हूं कि आप पूरी स्ट्रेटजी समझ गए होंगे और ये स्ट्रेटजी बड़ी स्पष्ट है। अब आपको आम आदमी पार्टी के हर कदम में, जब आप ये वीडियो देख चुके होंगे, हर कदम में आप पकड़ पाएंगे कि अच्छा ये आम आदमी पार्टी क्यों कर रही है ये सारा काम। नमस्कार, जय हिंद।